मैंने पैसे डब्बे में डाले हैं I have put the money in the box Right, so इसके dialogues मैं नहीं करता हूँ आप खुद ही इसके पूरे dialogues करके record करिए पिता जी ने शाम को मारा था Father had beaten शाम तुम दर्वाजा खोल रहे थे You were opening the door उसने कोशिश की है He has tried मैं यात कर रहा हूँ I am remembering राम उसे यात कर रहा था राम वाज रिमेंबरिंग हिम मैं पढ़ाई कर रही हूँ I am studying तुम शुरूप कर रहे हो You are starting शाम ने काम खत्म किया शाम कम्प्लीटेड द वर्क ट्रेन रुखी थी Train had stopped मैंने पैसे डबे में डाले है I had put money in the box पैसे डबे में डाल रही हूँ I am putting money in the box राम ने उसे याद कर आया था राम है ड्रिमेंडेड हिम तुम शुरू कर रहे हो You are starting राइट सो यह सारे डालॉग्स है आप इसे यह सारे सेंटेंसे आप इसे डालॉग्स में कनवर्ट करोगे और आप उसके पूरे कम्प्लीट करोगे हिंदी इंग्लीश में confidently proper pronunciation के साथ में इसका मतलब है It means It meant इसका मतलब था It meant ठीक है वह बैट गया He has set वह बैटा वह बैट गया है He has set मैंने जल्द बाजी की I have hurried वह बैटा था He had set Malaria फैला हुआ है Malaria has spread बहुत लोग मर रहे है Many people are dying सरकार ने काबू किया है Government has controlled सरकार ने लोगों को tax किया था Government had taxed people तुमने फी भरी थी You had given fee मैंने पानी पिया है I have drink a water पानी leak हो रहा है Water is leaking Gopal अमेरिका से लोटा है Gopal has returned from America Sita good mood रही है Sita has taken a money Sita is moving Lata ने यह गाना गाया था Lata had sung the song sung this song Mohan ने पैसे लिखे थे Sita has taken a money वह पूछ रहा है He is asking वह बोल रहा है He is a saying He is telling भगवान का नाम लो Take God's name Right So इस तरीके से यह सारे dialogues है यह सारे sentences है जिसके dialogues आपको बनाने है Hindi English में बोलना है और base देना है कितना simple है Right So इसी तरीके से सब सारे sentences बराबर करिए और आगे बढ़ते चाहिए Keep coming, keep learning All the best All the best